हेलो किसान भाइयों, मैं सिमरनजीत सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल kisan adda पे। किसान भाइयों, जो आप वीडियो में देख पा रहे होंगे ये dhan ki sidhi buwai वाला खेत है, जो कि किसान भाइयों 50 दिन का जो है ये धान इसमें लगा हुआ है। ये जो वीडियो है किसान भाइयों, पिछली बार जो हम लोगों ने धान की सीधी बिजाई जो की थी वहीं से किसान भाइयों शूट की गई थी पिछली बार। और किसान भाइयों, जो इस धान की बिजाई हुई थी वो जून के प्रथम सप्ताह में इस धान की सीधी बिजाई की गई थी। और किसान भाइयों, तकरीबन 48 से 50 दिन के बाद में ये वीडियो बनाया गया था। और आप देख पा रहे हो काफ़ी अच्छा जो रिजल्ट है धान की सीधी बिजाई का किसान भाइयों इसमें आया है। अब बात करेंगे कि हम लोग किस तरह से इसकी बिजाई किए थे, क्या ये वाकई में जो हम लोग धान की जो पौध डाल के जो हम लोग खेती करते हैं उससे अच्छा है या नहीं, इसके बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी मिलेगी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हों तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलें। जैसा किसान भाइयों आप ये खेत देख पा रहे होंगे, ये किसान भाइयों जून के प्रथम सप्ताह में जो है धान की सीधी बिजाई की गई थी और उसके 50 दिन के बाद में ये जो वीडियो है ये शूट किया गया था। बारिश होने के बाद में किसान भाइयों शाम को ये वीडियो बनाया गया था, इसीलिए आप देख रहे होंगे खेत में काफ़ी पानी भरा हुआ है। अब बात आती है कि इसकी जो बिजाई है वो किस ढंग से की गई थी। किसान भाइयों जो हैप्पी सीडर आता है उसकी सहायता से भी आप इसकी बिजाई कर सकते हैं, या फिर किसान भाइयों जीरो टिल ड्रिल आती है इसकी सहायता से भी आप अपने खेत की जो है धान की सीधी बिजाई कर सकते हैं, या ड्रम सीडर की सहायता से भी आप अपनी बुआई कर सकते हैं। जो किसान भाइयों जिससे गेहूं बोया जाता है, यानी जिस सीड ड्रिल से गेहूं बोया जाता है उस सीड ड्रिल का उपयोग जो है धान की सीधी बिजाई में नहीं किया जाता है। इसके लिए अलग से सीड ड्रिल आती है, उसका उपयोग जो है धान की सीधी बिजाई में किया जाता है। दूसरा किसान भाइयों ये कि जैसे आप गेहूं की बिजाई करते हैं तकरीबन 2 से 3 जुताई करने के बाद में पाटा लगा के तब आप बुआई करते हैं, उसी ढंग से जो है तकरीबन आपको 2 से 3 आपको जुताई करने के बाद में पाटा लगाने के बाद में जीरो टिल ड्रिल की सहायता से जो है आपको धान की सीधी बिजाई करनी है। अगर बात करें बीज की मात्रा की तो तकरीबन किसान भाइयों 7 से 8 किलोग्राम जो बीज है एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहता है। किसान भाइयों जो आपको खेत है वो बिल्कुल आपको अच्छे से लेवल करना है, क्योंकि इसमें लेवलिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट किसान भाइयों रहता है, क्योंकि अगर आपका खेत लेवल नहीं होगा तो किसान भाइयों उसमें पानी जो है कम ज़्यादा आपके खेत में भरा रहेगा, जिससे कि इस पर किसान भाइयों विपरीत प्रभाव पड़ता है। इसके बारे में किसान सबसे बड़ा जो चुनौती आती है कि इसमें खरपतवारों का नियंत्रण करना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि अगर आप खेत में किसान भाइयों खरपतवार अधिक हो गए तो किसान भाइयों आपकी जो धान की सीधी बिजाई है वहीं पे किसान भाइयों फेल हो जाती है। इसके लिए आपको करना क्या है कि किसान बिजाई के तुरंत बाद में आपको 1.5 लीटर पेंडीमेथालिन और उसके साथ में 100 ग्राम आपको तकरीबन 80 से 100 ग्राम आपको साथी लेनी है। ये किसान में तकरीबन आपको 150 से 200 लीटर पानी में मिला के इसका किसान बिजाई के तुरंत बाद अपने पूरे खेत में स्प्रे कर देना, जिससे कि किसान में जो भी खरपतवार हैं वो उगे ही ना, बिल्कुल किसान ज़मीन के अंदर ही वो मर जाते हैं। तो किसान में आपको ये पहला काम तो ये करना है। इसके बारे में जब किसान आप बुजाई करें तो बिजाई में जो आपको खाद डालना है वो किसान भाइयों आपको 50 किलोग्राम हम लोगों ने डीएपी का इस्तेमाल किया था जब हम लोगों ने धान की सीधी बिजाई की थी।
इसके बाद में जो किसान दूसरी खाद डालना है वो तकरीबन आपको जो पहला पानी लगाएँ। अब बात आती है कि इसमें पहला पानी किस समय लगाएँ, तो किसान में सबसे जो बढ़िया समय रहता है तकरीबन 20 से 21 दिन के बाद में बिजाई के आपको पहला पानी लगाना होता है। अगर आप जल्दी पानी लगा देंगे तो किसान में खरपतवार अधिक पनपते हैं। तो कोशिश करें कि आप तकरीबन 20 से 21 दिन के बारे में जो है बुआई के पानी लगाएं और पानी लगाने के बाद में जो है आप उसमें तकरीबन 25 से 30 किलोग्राम यूरिया, 25 किलोग्राम पोटाश और 10 किलोग्राम के सामने जिंक जो है आपको मिला के एक एकड़ में डाल देनी है। इसके बाद में देखेंगे कि आपको जो है मनचाहा जो है किसान भाइयों जो है हरापन आपके खेत में देखने को नहीं मिलेगा, हल्का पीला पीला सा के समय रहता है। जब आप ये खाद डाल देंगे इसके बारे में जब इसका असर आएगा तो किसान आपका जो खेत है, जैसा कि आप ये वीडियो में देख पा रहे होंगे, बिल्कुल किसान में ऐसा ही हो जाएगा और काफ़ी किसान में इसमें कल्लों की जो भरमार है वो हो जाती है। अगर मान के चलिए कि आपके खेत में फिर भी खरपतवार उग आए हैं, यानी कि बुजाई के तकरीबन तीस दिन के बारे में या चालीस दिन के बारे में, तब किसान भाइयों आप जो है एक नॉमिनी गोल्ड नाम से दवा आती है जो कि काफ़ी अच्छी है। तकरीबन सौ एम एल जो है आपको नॉमिनी गोल्ड लेनी है एक एकड़ में और उसमें तकरीबन आपको डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी मिला के उसकी एक एकड़ के ऊपर स्प्रे कर देनी है। तो इस ढंग से जो है किसान भाइयों जो है आप बुआई करेंगे अगर dhan ki sidhi buwai की तो किसान भाइयों निश्चित है आप सफल हो जाएंगे। क्योंकि अगर आप किसान भाइयों अच्छे से इसकी खेती करते हैं तो इसमें किसान में काफ़ी फ़ायदा है, क्योंकि एक तो आपका धान जो है वो अगर आप पौध डाल के करते हैं तो उससे तकरीबन 20 से 25 दिन पहले पक के तैयार होता है, जो आपका डीएसआर विधि वाला होता है, यानी dhan ki sidhi buwai वाला। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें किसान में लागत काफ़ी कम लगती है, क्योंकि लेबर का खर्चा भी काफ़ी कम हो जाता है, खेत की तैयारी का खर्चा काफ़ी कम हो जाता है, यानी लागत काफ़ी कम लगती है, समय की भी बचत होती है और पानी की भी किसान भाइयों काफ़ी ज़्यादा जो है बचत होती है, क्योंकि इसमें खाली हम लोगों को नमी बना के रखना होता है, हमेशा पानी भर के खेतों में नहीं रखना होता है। तो कुल काफ़ी अच्छा किसान भाइयों ये जो है विधि है। तो ये थी कुछ जानकारी, अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।